नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल कैरियर पॉइंट पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम साइंस gk के टॉप फिफ्टी क्वेश्चन लेकर आए हैं, जिनके अंदर आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं कराने वाला हूं। तो दोस्तों इस वीडियो को बगैर स्किप किए हुए पूरा लास्ट तक लगाइए, ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण रहने वाली है। तो दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों याद रखना हमारी जो क्लास रहती है वो ऑल इंडिया एग्जाम के लिए रहती है। तो चलिएगा आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। तो चलिएगा देखते हैं आज की क्लास का फर्स्ट क्वेश्चन।
आज का पहला क्वेश्चन है, सेरेब्रम किससे संबंधित है? इसका सही आंसर होगा मस्तिष्क, ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। ठीक है, सेरेब्रम जो है वो संबंधित किससे है? मस्तिष्क से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है। तो देखिए फ्रेंड्स सही आंसर होगा परमस्तिष्क। ठीक है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा हिस्सा होता है पर मस्तिष्क होता है। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? तो देखिए किन कोशिकाओं में? सतीश कोशिकाओं में। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। मानव शरीर की सतीश कोशिकाओं के अंदर सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है, याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? सही आंसर होगा थर्टी वन, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। मनुष्य के मेरुदंड से इकतीस जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहां पर है? तो देखिए प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहां पर होता है? कशेरुक रज्जु में। ऑप्शन सी सही आंसर होगा, कशेरुक रज्जु। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का CO2, कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को क्या कहते हैं? तो देखिए क्या कहते हैं? वायु श्वसन। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। ठीक है, याद रखिए ऑक्सीजन की उपस्थिति में सुक्रोज का CO2 एवं जल में ऊर्जा निर्मुक्त होने के साथ पूर्ण रूपांतरण होने को वायु श्वसन कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, हमारी छोड़ी हुई सांस की हवा में CO2 कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा लगभग कितनी होती है? कितनी होती है? फोर परसेंट। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, चार प्रतिशत आपका सही आंसर होगा। जो हम हवा में सांस छोड़ते हैं मुंह से, उसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होती है चार प्रतिशत। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? इसका सही आंसर होगा पायरुविक अम्ल। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेफ्रॉन किससे संबंधित है? तो नेफ्रॉन जो है वो संबंधित है वृक्क से। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अपोहन डायलिसिस का प्रयोग किस क्रिया को पूरा करने के लिए होता है? डायलिसिस का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? देखिए वृक्क के लिए। ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा वृक्क। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है? सही आंसर होगा अंडवाहिनी में। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? सही आंसर होगा ultrasound. Option C right answer होगा। गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी के लिए अल्ट्रासाउंड का प्रयोग होता है। नेक्स्ट देखिए, भ्रूण के विकास के लिए निम्नलिखित में से किस अंग द्वारा खाद्य की आपूर्ति की जाती है? सही आंसर होगा बीजांशन के द्वारा। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, स्त्रियों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? सही आंसर होगा tubectomy. Option B right answer. Next देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक ग्रंथि नहीं है? सही आंसर होगा जठर। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। जठर क्या है? देखिए ग्रंथि नहीं है, लेकिन थायराइड, यकृत, अग्नाशय ये तीनों जो हैं ग्रंथियां, लेकिन जठर जो है वो ग्रंथि नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? सही आंसर होगा पीयूष ग्रंथि को। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है कौन सी? पिट्यूटरी। ठीक है, याद रखिए पिट्यूटरी क्या है? मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गाय और भैंस के थनों से दूध उतारने के लिए किस हार्मोन की सुई लगाई जाती है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सही आंसर होगा oxytocin hormone. Option B right answer. ठीक है, गाय और भैंस के थनों से दूध उतारने के लिए ऑक्सीटोसिन हार्मोन की सुई लगाई जाती है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, थायराइड ग्रंथि में थायरोक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावी हार्मोन कौन सा है? इसका सही आंसर होगा टी एस एच। ठीक है, कौन सा है? टी एस एच हार्मोन है थायराइड ग्रंथि में थायरोक्सिन स्रावित करने वाला उत्तेजित अंतःस्रावी हार्मोन। ठीक है, कौन सा हार्मोन है? अंतःस्रावी हार्मोन है T S H. Option A आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसकी कौन सी क्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है?
सही आंसर होगा आउटू ग्रंथि। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, ठीक है। आउटू ग्रंथि की कौन सी क्रिया के कारण मानव शरीर में मिक्सीडीमा होता है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित हार्मोन में से किसमें आयोडीन होता है? किसमें होता है? थायरोक्सिन के अंदर। ऑप्शन ए सही आंसर होगा, ठीक है, याद रखिए थायरोक्सिन के अंदर आयोडीन पाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? सही आंसर होगा परवटु ग्रंथि। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा परवटु यहाँ पे। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? सही आंसर होगा अधिवृक्क। कौन करता है? रक्तदाब का नियंत्रण जो है अधिवृक्क करता है। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, वेरी इंपॉर्टेंट, जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होते हैं? तो सही आंसर होगा एड्रिनल हार्मोन। कौन सा है? एड्रिनल हार्मोन, जिससे जीवन रक्षक हार्मोन स्रावित होते हैं, ठीक है। एड्रिनल ग्रंथि यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, इंसुलिन है एक प्रकार का, इंसुलिन है एक प्रकार का क्या है? हार्मोन। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रकाश वर्ष किसकी इकाई है? सही आंसर होगा दूरी। किसकी है? डिस्टेंस। याद रखिए प्रकाश वर्ष जो है वो इकाई है डिस्टेंस की, दूरी की। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन है? सही आंसर होगा इंसुलिन। इंसुलिन क्या है? एक हार्मोन। ऑप्शन सी आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सी ग्रंथि इंसुलिन निसारण के लिए उत्तरदायी है? सही आंसर होगा अग्नाशय। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अग्नाशय ग्रंथि इंसुलिन निसारण के लिए उत्तरदायी है, याद रखिए, इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आंख के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? फ्रेंड्स फटाफट कमेंट करिए, आंख के किस हिस्से पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? इसका सही आंसर हो जाएगा रेटिना। याद रखिए आंख के रेटिना हिस्सा पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है सदैव। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। आपको कमेंट करके बताना फ्रेंड्स, आंख के हिस्से पर रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो प्रतिबिंब बनता कैसा है, ठीक है। एक बार फिर से रिपीट करें फ्रेंड्स, आंख के रेटिना पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। यह आज का आपका क्वेश्चन है, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताना है कैसा प्रतिबिंब बनता है, क्योंकि एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है।
अमीबा का प्रचलन अंग कौन सा है? इनमें से अमीबा का प्रचलन अंग कौन सा है? कौन सा दोस्तों? कुटपाद है, याद रखिएगा। ऑप्शन सी कुटपाद आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, हरा प्रोटोजोआ के नाम से किसको जाना जाता है? लाइक और शेयर जरूर करेंगे दोस्तों, आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है, तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ में। तो हरा प्रोटोजोआ के नाम से जाना जाता है किसको? पैरामीशियम को। ऑप्शन डी पैरामीशियम यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, मलेरिया बुखार पैदा करने वाला प्रोटोजोआ कौन सा है? मलेरिया बुखार पैदा करने वाला प्रोटोजोआ कौन सा होता है? प्लाज्मोडियम होता है, याद रखेंगे। ऑप्शन सी प्लाज्मोडियम आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, कालाजार उत्पन्न करने वाला प्रोटोजोआ कौन सा है? कालाजार उत्पन्न करने वाला प्रोटोजोआ कौन सा होता है? लीशमैनिया। ऑप्शन डी लीशमैनिया आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट है, मेंढक का लार्वा क्या कहलाता है? मेंढक का लार्वा क्या कहलाता है दोस्तों? क्या कहलाता है? टेडपोल। ऑप्शन डी टेडपोल आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट है, शीत रक्तीय प्राणी कौन सा है? इनमें से शीत रक्तीय प्राणी कौन सा है? तो दोस्तों कौन सा है? मछली, मेंढक, छिपकली, तीनों के तीनों है शीत रक्तीय प्राणी, याद रखना। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर। नेक्स्ट है, पाओक्रिस्टिस किसका वैज्ञानिक नाम है? पाओक्रिस्टिस किसका वैज्ञानिक नाम है? तो दोस्तों याद रखना, पाओक्रिस्टिस मोर का, पीकॉक मोर का वैज्ञानिक नाम होता है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा। साथ में याद रखना दोस्तों, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम होमोसेपियंस होता है, मेंढक का वैज्ञानिक नाम राना टिग्रिना होता है। और आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे बाघ, बाघ का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, वो आप हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ये आपका होमवर्क है। नेक्स्ट देखिए, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी, मनुष्य के शरीर की में पैर की हड्डी क्या होती है? देखिए क्या होती है, खोखली होती है। ऑप्शन ए आपका खोखली यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो दोस्तों जानिएगा, देखिए बीस दांत, मनुष्य के जीवन काल में बीस दांत दो बार विकसित होते हैं। ऑप्शन सी आपका ट्वेंटी यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, मानव शरीर में पाचन में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? किसमें होता है? छोटी आंत में होता है, याद रखना। ऑप्शन सी आपका छोटी आंत यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदल जाते हैं? पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदलते हैं? तो दोस्तों याद रखना एमिनो अम्ल में। ऑप्शन सी एमिनो अम्ल आपका राइट आंसर हो गया पर। नेक्स्ट देखिएगा, आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद क्या होते हैं? आहार नाल में स्टार्च के पाचन में अंतिम उत्पाद क्या होता है? क्या होते हैं? माल्टोज। ऑप्शन सी माल्टोज आपका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? बताएंगे पित्त निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है? तो चलिए देखिएगा राइट आंसर यहाँ पर यकृत के द्वारा। याद रखना दोस्तों, पित्त यकृत के द्वारा पैदा किया जाता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, पित्त जमा होता है, पित्त जमा कहाँ पर होता है? देखिए यकृत में तो बनता है, लेकिन जमा कहाँ पर होता है? पित्ताशय में। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? रक्त का शुद्धिकरण कहाँ पर होता है? कहाँ पर होता है? तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर किडनी में। ऑप्शन सी याद रखना दोस्तों, रक्त का शुद्धिकरण किडनी में होता है। रक्त का पीएच मान होता है सात दशमलव चार। पीएच मान दोस्तों पीएच स्केल को तैयार किया था सोरेनसन ने। और मनुष्य का मूत्र का पीएच मान क्या होता है? तो सिक्स होता है दोस्तों, याद रखना। नेक्स्ट है आपके लिए, रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? रक्त का जो लाल रंग होता है वो किसके कारण होता है? तो दोस्तों याद रखना, रक्त का रंग लाल हीमोग्लोबिन के कारण होता है। ऑप्शन बी आपका हीमोग्लोबिन राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, सफेद रक्त कण डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल का मुख्य कार्य क्या होता है? डब्ल्यूबीसी की फुल फॉर्म होती है व्हाइट ब्लड सेल, हिंदी में सफेद रक्त कण। तो इनका मुख्य कार्य क्या होता है दोस्तों? चलिए देखिए, रोग प्रतिरोधक क्षमता को धारण करना डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य होता है। डब्ल्यूबीसी का दोस्तों जीवन काल होता है दो से चार दिन, याद रखना दो से चार दिन डब्ल्यूबीसी का जीवन काल होता है। नेक्स्ट देखिएगा, रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है? रक्त समूह के खोजकर्ता कौन है? कौन है दोस्तों? लैंडस्टीनर, कार्ल लैंडस्टीनर इनका पूरा नाम है। तो ऑप्शन ए आपका कार्ल लैंडस्टीनर यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, आर एच फैक्टर का पता लगाया। आर एच फैक्टर का पता किसने लगाया? तो दोस्तों याद रखना लैंडस्टीनर तथा वियनर ने आर एच फैक्टर का पता लगाया। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर है। पर नेक्स्ट है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा होता है? तो मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग पर मस्तिष्क होता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। और दोस्तों मनुष्य के मस्तिष्क का औसतन वजन कितना होता है? तेरह सौ पचास ग्राम। ध्यान से सुनिए, तेरह सौ पचास ग्राम मानव मस्तिष्क का औसतन वजन होता है। नेक्स्ट देखिए, और आज का लास्ट क्वेश्चन, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? मनुष्य के मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? तो दोस्तों याद रखना इकतीस जोड़ी। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आशा रहेगी ये आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, और जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।